ओम शांति। गुड मॉर्निंग। सर्वशक्तिमान शिव बाबा हम बच्चों को कह रहे हैं, कालों का काल बाबा आया है, तुम्हें काल पर जीत प्राप्त कराने। मनमना भव के मंत्र से ही तुम काल पर जीत पाएंगे। बाबा कहते हैं, रूहानी बाप तुम रूहानी यात्रियों को कौन सी एक विशेष शिक्षा देते हैं? हे रूहानी यात्री, तुम देह अभिमान छोड़ देही अभिमानी बनो। रावण ने आधा कल्प से तुम्हें देह अभिमानी बनाया, अब आत्मा अभिमानी बनो। ये रूहानी ज्ञान सुप्रीम रूह ही तुम्हें देते हैं और कोई दे नहीं सकता। बाबा ने बहुत प्यारा सा गीत याद किया है, ओम नमः शिवाय। गाया भी जाता है ऊंचे ते ऊंच भगवान, वो है सब बच्चों का बाप। बाकी जो भी हैं आपस में सब ब्रदर्स हैं, सबका बाप भी एक है, वो है शिव बाबा। रचयिता से रचना को वर्षा मिलता है, वो है हद का वर्षा, यह है बेहद का वर्षा। बेहद का बाप तो एक ही है जिससे बेहद का वर्षा मिलता है, वो है निराकार। उसका नाम है परमपिता परमात्मा शिव। कहते भी हैं शिव परमात्मा है नमः, वो है ऊंचे ते ऊंच। बाबा कहते हैं तुम्हारी बुद्धि चली जाती है निराकार बाप की तरफ। वो रहते हैं परमधाम में, जहां से तुम आत्माएं आती हो। बाप भी वहां ही रहते हैं। वो है ही सर्व का सद्गति करने वाला। उसमें भी भारत परमपिता परमात्मा का बर्थ प्लेस है, क्योंकि शिव जयंती भी यहाँ ही मनाते हैं भारत में। बाबा कहते हैं हम बच्चों को बैठ के समझाते हैं, हे भारतवासी, तुम विश्व के मालिक थे, जबकि तुम्हारा आदि सनातन देवी देवता धर्म था। देवी देवता धर्म श्रेष्ठ, कर्म श्रेष्ठ थे। अब यह धर्म भ्रष्ट, कर्म भ्रष्ट बन गए हैं। अपने को पावन देवता कहला नहीं सकते। कलयुग अंत तक भक्ति मार्ग चलता है, इसमें ज्ञान होता ही नहीं है। बाबा कहते हैं सुप्रीम रूह ही ज्ञान का सागर पतित पावन है, बाकी शास्त्र का ज्ञान तो भक्ति मार्ग। बाप कहते हैं यज्ञ तप तीर्थ आदि करते ही नीचे गिरते आए हो। द्वापर से हम बच्चों ने जितनी भी भक्ति की है नीचे गिरते आए हैं।
तो अभी बाबा को याद करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए हमें भक्ति नहीं, अभी ज्ञान को अपनाना है। बाप समझाते हैं, मैं तुम्हारा बेहद का बाप हूं, तुमको बेहद का वर्षा देता हूं 21 जन्म के लिए। सूर्यवंशी चंद्रवंशी पवित्र धर्म स्थापन करता हूं। ब्राह्मण धर्म है चोटी, सबसे ऊंच है रूहानी बाप, क्योंकि बाबा है ज्ञान का सागर, सुख का सागर। वो भी हमको भी बनाते हैं। भारत ही सुखधाम था, अभी तो दुखधाम है। बाप कैसे आते हैं ये किसी को भी पता नहीं। सतयुग आदि से कलयुग अंत तक यह सारी हिस्ट्री ज्योग्राफी भारत की है। ये लक्ष्मीनारायण कितने हेल्दी वेल्दी थे, कभी बीमार नहीं पड़ते, कभी काल पर विजय पाने की शिक्षा ले रहे हो, जिसको कालों का काल महाकाल कहा जाता है, वो तुमको काल पर विजय पहनाते हैं। कौन? शिव बाबा। तो आज दिन भर हम बच्चों को याद रखना है कि हम कालों का काल महाकाल शिव बाबा से ये सब शिक्षा ले रहे हैं। इस समय ही विनाश काले विपरीत बुद्धि कहा जाता है। अब विनाश तो सामने खड़ा है। गीता में भी लिखा है, यादव कौरव पांडव क्या करते भय। सर्वशास्त्र शिरोमणि श्रीमद् भागवत गीता है, उनसे फिर और शास्त्र निकले हैं। तुम जानते हो गीता है डीटी धर्म का शास्त्र। बाप कहते हैं मैं आता हूं, तुमको शूद्र से ब्राह्मण बनाता हूं, फिर स्वदेवी देवता बनाता हूं, फिर तुम क्षत्रिय वैश्य शूद्र बनते हो। बाबा कहते हैं हम बच्चों को बगैर किसी को ज्ञान का सागर नहीं कहा जाता है। पतित पावन ज्ञान का सागर कहने से बुद्धि ऊपर चली जाती है। तो बार बार हमें स्मृति में रखना है कि शिव बाबा परमधाम में रहने वाले हैं, क्योंकि दुनिया में कोई भी, जैसे हम देखते हैं किसी को कुछ मिल गया तो तुरंत वो भगवान को थैंक्स करेगा ऊपर की ओर देख के। तो इससे क्या पता चलता है कि भगवान ऊपर रहते हैं, परमधाम ऊपर है। सतयुग त्रेता में सूर्यवंशी चंद्रवंशी ही थे, अब फिर से ब्राह्मण वंशी। यह सारा नाटक भारत पर ही बना है। भारत ही हैल और हेवन बनना है, और धर्म वालों के लिए नहीं कहेंगे इसे। बाबा कहते हैं तुम बच्चे समझते हो लक्ष्मीनारायण स्वर्गवासी थे, उन्होंने यह राजधानी कैसे पाई? लाखों वर्ष की बात तो याद रह ना सके। सतयुग में यह शास्त्र, सतयुग में यह शास्त्र आदि होते नहीं हैं। बाप समझाते हैं आत्मा एक स्टार है, भ्रुकुटी के बीच में चमकता है अजब सितारा, उनको सिवाय दिव्य दृष्टि के देखा नहीं जा सकता है।
तो आत्मा को देखने के लिए क्या चाहिए? दिव्य दृष्टि, जो बाबा से हमें दिव्य ज्ञान से मिल रहा है। बाबा कह रहे हैं, परमपिता परमात्मा में सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान है। बीज रूप होने के कारण उनको सत्यचित आनंद स्वरूप कहा जाता है। बाप में जो ज्ञान है वह जरूर सुनना पड़े। यह सृष्टि चक्र का रोज कोई मनुष्य नहीं जानते। इसका जो राज है, गहरी राज कोई नहीं जानते। भारत में प्योरिटी थी, फिर प्रॉस्पेरिटी थी, अभी तो है ही नरक। फिर कोई स्वर्ग में जा सकते हैं कैसे? बिल्कुल ही पत्थर बुद्धि हो गए हैं। बाप कहते हैं, मैं बच्चों के लिए कोई तो सौगात ले आऊंगा जब धरती पर आता हूं। वो सौगात कौन सी है? स्वर्ग का मालिक बनाता हूं तुम बच्चों को। कितनी खुशी होनी चाहिए, भगवान हमें स्वर्ग का मालिक बना रहे हैं। ये सौगात हम बच्चों के लिए संगम पर बाबा लेके आए हैं। बाबा कहते हैं, जिन्होंने कल पहले वर्षा लिया है वही अब लेंगे, मनुष्य से देवता बनेंगे। वास्तव में प्रजापिता ब्रह्मा के तो सब कुमारी बनते हैं, ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी, क्योंकि प्रजापिता ब्रह्मा के सब बच्चे हैं। अब ब्रह्मा द्वारा शिव बाबा रचना रच रहे हैं, तो हम कौन हो गए? ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी। शिव बाबा से वर्षा लेने के लिए पुरुषार्थ करना है, तमो प्रधान से स्वतः प्रधान बनना है। शिव बाबा हम बच्चों को बड़े प्यार से कहते हैं, मुझे याद करो तो तुम्हारे विकर्म विनाश हो जाएंगे, हम आत्माएं पावन बन जाएंगे, क्योंकि पावन दुनिया में जा रहे हैं। ये स्पिरिचुअल नॉलेज सिवाय बाप के और कोई दे नहीं सकता। तो भगवान जो ज्ञान दे रहे हैं संसार में और कोई भी नहीं दे सकता, ये स्मृति में रहना चाहिए। इसलिए हमको क्या पुरुषार्थ करना है? देह अभिमान को छोड़ देही अभिमानी बनना है, क्योंकि आत्मा अविनाशी है, उसको अनुभव करना है। आत्मा में ही सारा पाठ भरा हुआ है। आत्मा कैसे चौरासी जन्म का पाठ बजाती है अब हम बच्चों को मालूम पड़ा है, क्योंकि भगवान ने स्वयं परमपिता परमात्मा ने हम बच्चों को समझाया है। तो बाबा इस धारणाओं में कहते हैं, रूहानी यात्रा करनी और करानी है। स्वयं को स्वतः प्रधान बनाने के लिए एक बाप को याद करना है। आत्माभिमानी बनने का पूरा आत्माभिमानी बनने का पूरा पूरा पुरुषार्थ करना है।
काल पर विजय पाने के लिए बाप की शिक्षा को ध्यान पर रखना है, अपने को रूह समझ रूह को ज्ञान देना है। बाबा आज वरदान दे रहे हैं, आवाज से परे की स्थिति में स्थित हो सर्व गुणों का अनुभव करने वाले मास्टर बीज रूप भव। जैसे बीज में सारा वृक्ष समाया हुआ होता है, वैसे ही आवाज से परे की स्थिति में संगम युग के सर्व विशेष गुण अनुभव में आते हैं। मास्टर बीज रूप बनना अर्थात सिर्फ शांति नहीं, लेकिन शांति के साथ ज्ञान, अतीन्द्रिय सुख, प्रेम, आनंद, शक्ति आदि आदि सर्व मुख्य गुणों का अनुभव करना। यह अनुभव सिर्फ स्वयं में ही नहीं होता, लेकिन अन्य आत्मा भी आपके चेहरे से सर्वगुणों का अनुभव करती है। एक गुणों में सर्वगुण समाये हुए रहते हैं। बाबा स्लोगन दे रहे आज हम बच्चों को, अच्छा ही धारण करो लेकिन इच्छाई में प्रभावित नहीं हो जाओ। मतलब अच्छा जो है वो धारण करना है, अच्छाई में हमें प्रभावित नहीं हो जाना है। तो आज के मुरली के अनुसार हम सो मान लेंगे, मैं मास्टर बीज रूप आत्मा हूं। जैसे स्वयं भगवान हैं, उनमें सारा ज्ञान है सृष्टि चक्र का, वैसे मुझ आत्मा में भी इस सृष्टि चक्र का आदि मध्य अंत का ज्ञान है। तो मैं कौन हो गया? मास्टर बीज रूप आत्मा। तो मुरली को और गहरी रीति से चिंतन करते हुए बाबा को याद करेंगे। चौबीसों घंटा ये अनुभव करना है, सर्वशक्तिवान मेरे साथ हैं, उनकी शक्तियां मेरे साथ हैं। मुस्कुराते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, पुरुषार्थ करते रहिए। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। गुड मॉर्निंग। सर्वशक्तिवान शिव बाबा हम बच्चों को कह रहे हैं, कालों का काल बाबा आया है तुम्हें काल पर जीत प्राप्त कराने। मनमना भव के मंत्र से ही तुम काल पर जीत।